ओम स्रीगनेशाय नमदूस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ सितंबर गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन कुम्ब राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहत्तर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्बराशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजेटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपकी वित्य इस्थिती में काफी सुदार आ जाएगा अचानक से धन प्राप्ती के आफसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविस्य में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्तुत करेंगे शिक्षा के लिए बहतरी समय रहेगा और आज आप अच्छी उपलब्दियों को प्राप्त करेंगे दोस्तो आप में आज उड़जा का इस्तर सामान रहेगा दूसरों के साथ अच्छे वेवार से आप दिमाग से काम लेंगे साथ काम करने वाले लोग आपके लिए मददगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा धहरे से काम लेना होगा और टकराव की इस्तितियों से आज आज आप बच कर चले आप सांत लहजे में बात करेंगे तो लोग आपकी काफी तारीफ करेंगे दोस्तो आपकी आर्थिक इस्तिती आज काफी बहतर रहने वाली है और आप समय पढ़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिष्टेदारों की आर्थिक सायता करेंगे नोकरी पेसा वाले लोगों को अधिक लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत जुड़ेंगे इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगडे हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तियों में कुछ धनलाब के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त हो सकते है आपके मन में जल्द से पैसा कमाने की तीरव इच्छा पैदा होगी यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए कामियाबी और खुसहाली लाएगा अपने उद्धिस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरे से सामना करा तो आपको अच्छे पैद्धाम प्राप्त हो सकते हैं आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगडिव हो सकता है दोस्तो आपको अपने भाई बेनों का आज पूरा शेयु प्राप्त होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा आपको परिवार की जरूतों को ध्यान में रख कर कार्य करना होगा जो कई बार आपके नियंतर से बाहर होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तों साथ साथ कोई खास सौधा या बड़ा फैसला लेने से बचे कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं दिनवर कहीं न कहीं से रुकावट की इस्तिती रहेगी जो समया कर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दे कठिन परिश्रम से सभी कार्रे आपके पूरे होंगे लेकिन अनावश्चक खर्च बढ़ने से आर्थिक इस्तिती प्रतिकूल हो सकती है लेने देन में साथदानी बढ़ते हैं परिवार का माहौल अच्छा लहेगा लेकिन दोस्तों से अनबन हो सकती है समवेदन सील मामलों में समल कर चलने की आपको आज आवश्च रकता है संसादनों पर खर्च होने से मानसिक असांती तथा तनाव पूर इस्तिती हो सकती है आत्म विश्वास के आभाव में कियेगे कारों में रुकावट तथा बादा उत्पन हो सकती है वेवसाइक द्रश्टी से समय आपके लिए सामान रहने बाला है कोई नेकार योजना को विस्तार देना परिसानियों का कारण हो सकता है कोई तनाव और मतबेद आपको चड़-चड़ा और बेचेन बना सकते हैं आप अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिस करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुंचाएंगे सुनी अंसुनी बातों पर आँखें मूंद कर यकीन ना करें और उनकी सच्चाई को भली बाती परकें वानी पर नियंतर रखना होगा अन्यता कल है होने की संभावना भी रहेगी साफधान रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शेरेने वाले हैं दोस्तो किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है ऐसे में आपको मदुर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश्चक है आपके प्रियास से इस्तिया अनुकूल हो सकती है आप अपने रिष्टे को नई रचनात मकता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे इस दोरान आप एक दूसरे के प्रती, अत्यादिक आकर्शन भी महसूस करेंगे लेकिन ध्यान रखें, मर्यादित आचना करना ही सर्व था उचित होगा साथी साथ दोस्तों आपको अपने प्रियतम को यह भी महसूस कराना होगा कि वास्तम में यह रिस्ता आपके लिए काफी महत्व रखता है और आपका प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और कारे छेत्र में सफलता मिलेगी हलाकि कारे भार की अधिकता रहेगी जिसके चलते मेहनत आपको अधिक करनी पड़ी और पूरा दिन भागदोर में बीतेगा कामकाज के सिलसिले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आगे चलकर आपके लिए काफी लाबदाएक सिद्ध होंगी साथी साथ आज आपको धन प्राप्ती के भी अनेकों अवसरों की प्राप्ती होगी जिससे आपका मन बहुत प्रसन रहेगा दोस्तो साथी साथ मेडिकल से जोड़े छात्रों के लिए दिन आज आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी दिन आज का काफी मिला जुला रहने वाला है साथ साथ आज आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती हैं जिनका आपको शकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्त को लेकर बिल्कूल भी चिंतित होने की कोई आवश्यक्ता नहीं है आज आपका स्वास्त आपका भरपूर साथ देगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे आज आप अपने आपको उर्जावान और बिल्कुल तनावमग तो महसूस करेंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा आप साथे साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश होपाय क्या है दोस्तों आज आप जब भी इस्नान करें बस इस्नान करने से पहले नहाने वाले पाने में आप चुटकी बर हल्दी डाल कर इस्नान करें इसके साथ ही आप इस्नान करते समय मनिमन ओम नमो भगवते वाशुदेवाए नमहां मंतर का मनिमन आप जाप करते रहें ज्यां दोस्तो इसनानादी से निर्वत्र जबाब हो जाएं उसके बाद आप बहुती सच्चे मन से श्रद अभाब से भगवान विश्णु जी के सामने एक घी का दीपक जलाएं और वहीं बैटकर आप विश्णु से सस्त नाम का भी पाट अवश्य करें ज्यां दोस्तो इत आपको अवश्य करें आपको इससा करने से अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान विश्णु जी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैसरी हरी विश्णु अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूले धन रख़ाद अवश्य करने से करने से कमेंट्स बोक्त होगा.